Economies of the world.
उम्मीदों के आकाश को छूने के लिए जरूरी है मजबूत आधारभूत संरचना और तेजी से आगे बढ़ती अर्थव्यवस्था। दो वर्ष पहले दुनिया की पांचवी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था बना भारत अब अपने कदम बढ़ा चुका है तीसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था बनने की ओर। विकास की लाइफलाइन होती हैं सड़कें। आज के वाइब्रेंट भारत ने नई ऊंचाइयों को छुआ है सड़क निर्माण के क्षेत्र में। देश ने एक दिन में लगभग उनतीस किलोमीटर सड़क निर्माण कर नया कीर्तिमान स्थापित करते हुए चीन, जापान और अमेरिका को पीछे छोड़ दिया है। बीस शहरों में रफ्तार भरती metro rail, high speed Vande Bharat train, rapid rail और वाटर मेट्रो से यात्रियों को मिली है वर्ल्ड क्लास सुविधा। रेल नेटवर्क के लिहाज से दुनिया का चौथा सबसे बड़ा देश है भारत। रेलवे इलेक्ट्रिफिकेशन की बात करें तो इसकी प्रगति के क्या ही कहने। दो हज़ार चौदह के इक्कीस हज़ार छह सौ चौदह रूट किलोमीटर से बढ़कर अब बासठ हज़ार एक सौ उन्नीस रूट किलोमीटर हो गया है। भारत माला परियोजना ने जहां एक ओर आर्थिक corridor, feeder corridor, inter corridor और राष्ट्रीय कॉरिडोर के निर्माण से नई गति प्रदान की, वहीं पीएम गति शक्ति ने लॉजिस्टिक को बनाया है सरल और सुगम। उड़ान यानी उड़े देश का हर नागरिक योजना ने हर वर्ग के हवाई सफर के सपने को सच किया। दो हज़ार चौदह के मुकाबले वर्तमान में यात्री और एयरपोर्ट्स दोनों हो गए हैं दोगुने। कारोबार की बात करें तो मेक इन इंडिया से बढ़ा है निवेश और रोजगार सृजन। मोबाइल फोन, घरेलू उपकरण, कंप्यूटर और दूरसंचार उपकरणों के लिए विनिर्माण क्षमता का विस्तार हो रहा है। भारत का माइक्रो फाइनेंस क्षेत्र चीन के बाद दुनिया में दूसरे सबसे बड़े माइक्रो फाइनेंस क्षेत्र के रूप में उभरा है। यही नहीं, भारत का व्यापारिक निर्यात तीन दशमलव एक दो प्रतिशत की वृद्धि के साथ छत्तीस दशमलव नौ दो अरब अमेरिकी डॉलर तक पहुंच गया। भारत की बिजली उत्पादन क्षमता बाईस प्रतिशत तक बढ़ी, जबकि अक्षय ऊर्जा की क्षमता पिछले पांच साल में हो गई है दोगुनी। सामरिक क्षेत्र में भी देश मजबूत हुआ है।
अब भारत रक्षा उत्पादों का सिर्फ आयातक ही नहीं बल्कि निर्यातक और उत्पादक भी बन गया है। इन प्रयासों से दुनिया में भारत की प्रतिष्ठा बढ़ी है और ये देश उन ऊंचाइयों को छू रहा है जिसके बारे में दस साल पहले सोचा भी नहीं गया था।
In fact, today's celebrations would really never be complete without the participation of these young school children that we have present here across the ramparts. The Inter-Services and Delhi Police Guard of Honor assembled. The crowd visibly anticipative. The sun seems to have taken a back seat and the cloud cover providing protection in this heat. It's a humid day, and of course there's a slight gentle breeze which is making the humidity bearable. This is the V I P enclosure with the dignitaries and of course special enclosure for the general public and many special invitees. Nearly twenty-five thousand people would be here. And this is a shot of the school children.
सावन के महीने की बहुत ही शानदार और खूबसूरत सुबह, और हम मना रहे हैं हमारा स्वतंत्रता दिवस। सन दो हज़ार सैंतालीस तक भारत को विकसित राष्ट्र बनाने का सपना साकार करने के लिए नारी शक्ति और युवा शक्ति की भागीदारी सबसे जरूरी है। और युवा शक्ति को दर्शाते हुए यहां पर एन सी सी कैडेट्स दो हज़ार की संख्या में विभिन्न स्कूलों के छात्र और उन्हीं के साथ लगभग पाँच सौ एन एस एस के वॉलंटियर्स, जिन्होंने माय भारत की आकृति यहां बनाई है लाल किले की प्राचीर के सामने, जिसे ज्ञान पथ कहा जाता है। हम जानते हैं नारी शक्ति मजबूत समाज का आधार है और युवा शक्ति बदलाव की वाहक है, साथ ही परिवर्तन की लाभार्थी भी। ये एक बहुत बड़े बदलाव की ओर यात्रा है। ये परिवर्तन का ऐसा संकल्प है जिससे जीवन बदल जाएगा, हालात बदल जाएंगे। भारत के लिए यही समय है, सही समय है।
एक परिवार के विकास की बात हो या देश की प्रगति की, महिलाओं ने हर जगह खुद को साबित किया है। आज नारी नई ऊंचाइयों को छू रही है। थल, जल, नभ और अंतरिक्ष तक हर क्षेत्र में नारी शक्ति देश का परचम लहरा रही है।
बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ पहल की सफलता हो या लोकतंत्र में महिलाओं की तैंतीस प्रतिशत भागीदारी सुनिश्चित करना, लैंगिक न्याय की अवधारणा या फिर तीन तलाक से मुक्ति, ये ऐसे कदम हैं जिससे नारी का सम्मान, सुरक्षा और समावेशी विकास राष्ट्र निर्माण में एक नए आयाम जोड़ रहे हैं। ग्यारह करोड़ शौचालयों का निर्माण दूर दराज के गांव देहात में भी महिलाओं की गरिमा की रक्षा करने की प्रतिबद्धता को दर्शाता है। जन औषधि केंद्रों में एक रुपए की दर से सत्ताईस करोड़ से अधिक सैनिटरी पैड उपलब्ध कराना कमजोर तबकों की महिलाओं के स्वास्थ्य के लिए सुनहरी उपलब्धि है। गर्भवती माताओं के पोषण के लिए छह हजार रुपए प्रदान करना और मातृत्व अवकाश की अवधि छब्बीस सप्ताह करना, ये सभी बदलाव नए भी हैं और प्रभावी भी। रसोई घर को धुआं मुक्त कर दस करोड़ से अधिक महिलाओं के सपनों को उड़ान मिली है। कृषि क्षेत्र में ड्रोन दीदी नई तकनीक के माध्यम से परिवर्तन की साक्षी बन रही हैं। आज साइंस, तकनीकी, इंजीनियरिंग और मैथमेटिक्स ग्रेजुएट्स में तैंतालीस प्रतिशत महिलाएं हैं, जो कई विकसित देशों से कहीं आगे हैं। डिफेंस में महिलाओं को स्थायी कमीशन देना हो या दुनिया के सबसे ऊंचे युद्ध क्षेत्र सियाचिन ग्लेशियर में महिला सैनिकों की तैनाती, ये देश नित्य नए आयाम गढ़ रहा है। भारत दुनिया का सबसे युवा देश है और इस युवा शक्ति के लिए अवसरों का नया क्षितिज खुल रहा है। पीएम कौशल विकास योजना और पीएम विश्वकर्मा योजना ने करोड़ों युवाओं के स्किल को ऊंची उड़ान दी है। युवाओं और महिलाओं को स्किल इंडिया मिशन के तहत मुफ्त ट्रेनिंग दी जा रही है, जिससे आजीविका के नए द्वार खुले हैं। ड्रोन एनिमेशन, विजुअल इफेक्ट्स, परमाणु, अंतरिक्ष और मैपिंग जैसे क्षेत्रों में युवाओं के प्रवेश को सुगम बनाकर आधुनिक चुनौतियों के लिए उन्हें तैयार किया जा रहा है। इतना ही नहीं, खेल के क्षेत्र में भी खेलो इंडिया गेम्स के जरिए नई युवा प्रतिभाओं को पहचान कर तराशा जा रहा है। आज का युवा आत्मनिर्भर बनकर देश को नई दिशा दे रहा है। युवा और महिलाएं आर्थिक, सामाजिक और मानसिक सशक्तिकरण की तरफ कदम बढ़ा रहे हैं, जिससे भारत बन रहा है सशक्त और विकसित।
Well, our nation is definitely witnessing remarkable progress with women breaking barriers and setting new benchmarks in every field. And this year, among the distinguished guests gracing the celebration are some extraordinary individuals, like Lakhpati Didis, who are a beacon of rural entrepreneurship and employment. Their journey from humble beginnings to becoming successful businesswomen highlights the transformative impact of economic empowerment. We also have Drone Didis seated here, who are renowned for their innovative use of technology in agricultural practices through drones. Their contributions are a testament to how technology can drive progress and sustainability. We are honored to welcome Olympians amongst us, who have brought glory to our country through their exceptional athletic prowess. And as these remarkable figures are seated here today at Red Fort, their presence today not only celebrates individual accomplishments, but also symbolizes the broader narrative of progress and empowerment shaping modern India.
इस बार के स्वाधीनता दिवस समारोह को यादगार बनाने के लिए विशेष प्रयास हुए हैं। आम जनता की भागीदारी सुनिश्चित करने के लिए पंद्रह हजार लोगों के बैठने की व्यवस्था की गई है। इसमें लगभग पाँच हजार से ज़्यादा वे लोग हैं जिन्हें सरकार की विभिन्न कल्याणकारी योजनाओं का प्रत्यक्ष और परोक्ष लाभ मिला है। इसमें छात्र छात्राएं शामिल हैं, माई भारत योजना के लाभार्थी शामिल हैं, पीएमश्री योजना के छात्र शामिल हैं और सीमा सड़क संगठन, जो कि सीमाओं पर आधारभूत सुविधाएं उपलब्ध कराने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है, उसके कर्मचारी भी शामिल हैं। देश के अलग अलग राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों से लगभग दो हज़ार प्रतिभागी अपने परंपरागत परिधानों में यहाँ उपस्थित होकर देश के राष्ट्रीय पर्व की शोभा बढ़ा रहे हैं। यह है विकसित भारत दो हज़ार सैंतालीस के संकल्प को परिभाषित और परिलक्षित करता हुआ युवा शक्ति का प्रदर्शन, जहां पर दो हज़ार एनसीसी कैडेट्स जो कि देश के अलग अलग स्कूलों से यहां पर आए हैं, उसके अलावा एनएसएस के पाँच सौ स्वयंसेवक हैं, आज के इस राष्ट्रीय पर्व के समारोह को अनोखी गरिमा प्रदान कर रहे हैं।
The clouds, as an expression of their freedom and independence, have decided to bless this event here today. A slight drizzle has started. And as the weather changes, well, so is India. India is changing, and change brings its own challenges. Governance at all levels today is about navigating these challenges. And here at Rajghat, The Samadhi of Bapu, the father of the nation, Prime Minister Narendra Modi has arrived to pay homage.
Sita Ram Sita Ram भज प्यारे तू सीता राम। ईश्वर अल्लाह तेरे
Flowers and prayers of reverence and gratitude. To find the path, to lead with foresight, to keep the faith and walk in spite, to hold your ground when no hope is found. That's the flame that spreads the light.
Raghupati Raghav Raja Ram पतित पावन।
Bapu's legacy lives strong. The Prime Minister will now move towards Red Fort for the flag hoisting and address to the nation.
राष्ट्र का बापू को नमन और समस्त राष्ट्र की ओर से बापू को श्रद्धा सुमन अर्पित करने के बाद माननीय प्रधानमंत्री अब लाल किले की ओर प्रस्थान कर रहे हैं। जो दर्शक दिल्ली के भूगोल से परिचित नहीं हैं उनके लिए बता दें कि ये दोनों ही स्थान यमुना के किनारे एक दूसरे के निकट हैं। कुछ ही देर में माननीय प्रधानमंत्री का लाल किले पर आगमन होगा।
वाकई संघर्ष से संकल्प कब हारा है। एक संकल्प क्रांतिकारियों का था देश की आजादी के लिए और एक संकल्प लिया गया देशवासियों द्वारा आजाद भारत को, इस राष्ट्र को प्रगति के पथ पर ले जाने के लिए। आज हम सब एकजुट हैं और आजादी के इस अमृतकाल में संकल्प ले रहे हैं वर्ष दो हज़ार सैंतालीस तक भारत को एक विकसित राष्ट्र बनाने का। हर क्षेत्र में चौतरफा विकास, नवीनतम तकनीक का इस्तेमाल, आत्मनिर्भरता को बढ़ावा यानी मेक इन इंडिया और वोकल फॉर लोकल की भावना का मूर्त रूप लेना देश को वर्ष दो हज़ार सैंतालीस तक पूर्व विकसित राष्ट्र बनाने में अहम भूमिका निभा सकता है।
भारत अपनी क्षमताओं के प्रति आश्वस्त होकर भविष्य की ओर तेजी से आगे बढ़ रहा है। दो हज़ार सैंतालीस में जब आजादी के सौ वर्ष पूरे होंगे तो मौजूदा मोदी सरकार की संकल्पना है विकसित भारत की। विकसित भारत यानी परिस्थितियों से सामंजस्य स्थापित करते हुए एक समृद्ध राष्ट्र का निर्माण करना। सभी नागरिकों और क्षेत्रों को दो हज़ार सैंतालीस तक अपनी पूरी क्षमता तक पहुंचने के लिए अवसर प्रदान किए जाएं, जो भारत की आजादी के सौ वर्ष पूरे होने का प्रतीक होगा। विकसित भारत के रोड मैप में आर्थिक विकास, ईज ऑफ डूइंग बिजनेस, बुनियादी ढांचा और सामाजिक कल्याण जैसे पहलू शामिल हैं। दुनिया की अग्रणी और तीस ट्रिलियन अमेरिकी डॉलर अर्थव्यवस्था बनने के उद्देश्य के साथ भारत को नवाचार और प्रौद्योगिकी में सर्वोच्च बनाया जाएगा। इसके लिए श्रम बाजारों, कौशल और रोजगार में वृद्धि की जाएगी। आयात कम और निर्यात बढ़ाते हुए घरेलू और अंतर्राष्ट्रीय बाजारों का विस्तार किया जाएगा, जिससे कॉम्पिटिटिवनेस बढ़ेगी और उच्च गुणवत्ता के साथ सुनिश्चित किया जाएगा अधिक उत्पादन। गरीबों और हाशिए पर रह रहे लोगों को मुख्य धारा के साथ जोड़ने और स्वास्थ्य और शिक्षा जैसी मूलभूत सुविधाएं प्रदान कर उनका सशक्तिकरण सुनिश्चित किया जाएगा। शहरी क्षेत्रों के साथ दूर दराज के इलाकों में multi modal world class infrastructure से बढ़ेगी कनेक्टिविटी और होगा सेवाओं का विस्तार। रक्षा और अंतरिक्ष क्षेत्र में लक्ष्य है पूरी तरह आत्मनिर्भर होने का। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के लिए उत्कृष्टता केंद्र दो हज़ार सैंतालीस के भारत की तस्वीर में रंग भरने का काम करेंगे। जलवायु परिवर्तन को ध्यान में रखते हुए नवीकरणीय ऊर्जा क्षमता में वृद्धि के साथ ही कार्बन उत्सर्जन को कम कर हरित विकास को बढ़ावा दिया जाएगा। मोदी सरकार ने परंपरा और आधुनिकता के सम्मिश्रण के साथ राष्ट्रीय हित को सदैव सर्वोपरि रखा है।
यही वजह है कि आज भारत वैश्विक रूप से मजबूत स्थिति में है। यहां से विकसित भारत की उड़ान भरनी है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी का सपना है कि आजादी के सौ वर्ष पूरे होने पर एक नया भारत होगा, आत्मनिर्भर, सशक्त, उन्नत और समृद्ध।
With centuries of history embedded in its walls, the Red Fort is a true example of architecture.